स्टूडेंट्स आज मैं दोडिनाल माइक्रो कंट्रोलर एंड बैरेट सिस्टम्स M.C.E.S ता लेक्चर नमबर फाइफ डिसस करन जा रहे हैं असी हुन तक 8051 दे फीचर्स और ब्लोग डाइग्राम और आर्किटेक्चर अपन स्टेडी कर चुके हैं इस वारे इस वीडियो चाप देखांगे कि 8051 जड़ी आइसी है और 40 पिंदी है वो आइसी दा पिंद डाइग्राम की है मिस 40 जड़ी पिंद से है और यह हर एक पिंद की की लगवा आया ते ओना दा की फंक्षन है वाप आज स्टार्ट करांगे इस वीडियो तो हुन देखो 8051 माइकरी ओन ओलर ता पिंद डाइग्राम जड़ी दी आइसी है वो अपने कोल 40 पिंदी हुन दी है अपने कोल अजकल 8051 काफी पैकेजिंग अवेलेबल है लेकिन जड़ी जड़ी जनरल पैकेजिंग जड़ी आमतोर ते पैकेजिंग यूज किती है दी है 8051 वह अपनी यह डीप डीप मतलब है डूड इन लाइन पैकेज कि डूड इन लाइन मतलब की यह कि दो लाइन्स है तो दिखो थे पिंडाग्राम जड़ी अपने कोल लेफ्ट साइड ते 20 पिंद्ध यह ते राइट साइड ते अपने कोल 20 पींस है 20 सब्रसब्स 20 मैं फॉर्टी बीन दो लाइन्स दूल इस बाईन पैकेशिंग कर दे हैं lying दो साइड तो जो है पीन समिक अबने नोच नोच तो आपा जोड़ाई sep तक डिक हांगे 1001 दे इन नोच तो पर डिफाइन कर देया कि आपड़ है रिपन नमबर में आपके स्टार्ट करना और नोच तो आप मुलकिनिया में 21 to 40 40 बिन्स मतलब 20 बिन्स है ते अपने को डोल 40 बिन्स है इसलिए 805 वान दिया हूं देखो कि असी फीचर्स पड़ेशी के 805 वान दे अपने को चार पॉर्ट हुंदे है पॉर्ट 0, port 1, port 2, port 3 चारों पॉर्ट के नहीं बिट दे हुंदे है एक पॉर्ट अपना अठ बिटद हुए और अगर आपा एक बिट दी गल करिए इक बिट वास्ते आपनों एक पिन चाहिए जयादी हुए मिट इस एक पिन च्ड़िया हुआ एक बिट ही डाड़ा ट्रासफर कर सकती है तो यह जड़ी अगर आठ बिट दी गल भीए जोपने पोर्ट वट गांथ लाग्त वहां तो आख बीट वस्ते आपनु कि ने पिंट चाहिए उनकि-8 पिं कि फित सिंपलिक जिया कि इक पॉर्ट वासी पॉर्ट वासे अपनू во टे टुो साइँ रहा हुसिर आपने चार पॉर्ट से हैं पॉर्ट से लेफ्ट साइट थे लेफ्ट नाइं जडिये अपनी है नम्पिन नबर वन तो लेके एट तक अपना केड़ा पीन है यह जो केड़ा पॉर्ट है अपना पॉर्ट है वन उन्हाप पाँ पॉर्ट वन अथ बीट दो होंदा वह अगाँ बाँ डिफाइन किता हो आप है की 1.0 in 1.0 पी1.0 ता मदलब है port 1 दी 00 जाड़िये अपने किये बिट है ठीक है अधिये अपने किये पी 1.1, शेकंड पिन ते किये P1.1 न है, यह मतलब किये port 1 दी के डी है अपने यह 1 पिन है, ठीक है, अगर किये P1.2, P1.2 किये अपनी port 1 दी, शेकंड पिन, 2 पिन, अगर अपनी 4th पिन यह 05 दी, यह थे किये P1.3, port 1 दी 3rd बिट कर सकते हैं अब नेक्स्ट फाइफ पिन नंबर ते किये P1.4, port 1 दी 4th बिट, 6th पिन ते किये P1.5, port 1 दी 5th बिट, 7th ते किये 8051 दी इसी जेकंड यह 7th पिन ते किये P1.6, P1.6 किये, port 1 दी 6th बिट, ते 8th पिन ते किये P1.7, port 1 दी 7th बिट, देखो तो पहले जड़े 8 पिन अपनी यह 8051 आईसे दी, वो कौन यूज कर रहे हैं वो कर रहे हैं, port 1, port 1 आपना 8 बिट दाव है, ते आपनों किन नहीं पिन चाहिए ती 8, ठीक है, ते आपन शुरू कितों कर रहे हैं, पी 1.0 दो, पी 1.0 दो लेके अपना किता लेख रहे हैं, पी 1.7 तक, ठीक है, अपना किये, port 1, नहीं किन निकल कर रहे हैं, पाइट जो रहे हैं, आपने किया है, आरस्टी, आरस्टी मलब किया है, री स्टार्ट है, री सेट अपना रिसेट अपना कितों कर देंगा, 10 देखो के 10 तो लेके 17 पिन, 10 तो 17 अपने किन यह हो गया, इवी 8 हो गया, यह आपना यूज कर देंगा, port 3 वास्ते, ठीक है, पी 3 है, वो भी पी 3.0 लेके पी 3.7 तक हो सकता है, हम इसे लिए कली कली बीट अपना चेक कर सकते हैं, आठे बीट है अपने कोल, देखो पहली अपनी है पी 3.0, दूसरी है पी 3.1, फेर है पी 3.2, 3.3, 3.4, 3.5, 3.6, तो लास्त किया है, 3.7, तर नाल देखो, port 3 दे थे ल 3.0 दे लेफ़् सादे लिखे आवे, RXT, बी 3.1, दे लेफ़् सादे लिखे आवे, TXT, 3.2 दे INT 0, उपर की पहले है बार, 3.3 दे लेफ़् सादे लिखे आवे,ke meeting 1 रजा या यह बार है यह मतलब कि यह असी पोर्ट 3 नूँ एजन इंपूर आटपूर्ट पोर्ट तर यूज कर सकते हैं ना रहे दे कुछ होर फंक्षिन भी है जैब पाह रहे पाह एक्स्टरनल फंक्षन अपने यह रहे पोर्ट 3 दे जैब आप वह अडिशनल फंक्षन यूज करना च जे बार उपर नहीं आहीं जसके आरेट्र। टेव यूज करना नहांगेश़ पीननुज नश्म पिननेफी एक्टीव हाई कि एक्टीव मतलब कि यह कि और पीनन एक्टीव मतलब कि और डिये ओधै अटीवस न बार श्रावफ आपन से दिए प्रम्ट चiciónच को कराँगा फिर ⑽ से एकटिव नहीं गए जन्हां को सबती कि सब्सक्राइब अब वारा नहीं उपर टीच सी है टीश्टि तरम मसलबॉलब की यह प्रमीर है यह गाल– कि दाए एक्टिफ यह गाद जी रवह ए फिर एक्टिफ नहीं होगा उन्हें के अपने को 18 19 पिंते कि एक्स टी एयल तो ते एक्स टी एल वन एक्स टील दा में कृस्टल जी एंडी यह 28 फिन माइब ग्राउंड्ड है जोड़े है आईसीम आपके ग्राउंड कर दे हैं राइट साइट तो लेके टुन्टी एट तक आठ पिन नहीं यह आप यूज कर दें थे पोर टू बस थे पी टू पैंट जिर तो लेके पी टू पैंट सेवन पुम जड़ी एट ना लिख्या वै ते एट तो लगी है एफिफ्टीन तक यह अपनी अड्रेस बस है हाइर अड्रेस बस से आठ बिट दी पूंट इन्हीं पी एच ये उपर गिया बार बार मनलब किये एविकेड़ी पिन एट चीव लोपिन 30 था अपनी ALE, Oblique, Prog, Bar, ते यह दो फंक्शन है, ALE था भी, Oblique दूसरे गड़ाब है, Prog, यह उपर किये, यह भी किये, Bar, 31 की अपनी EA, दो पर Bar है, Oblique, VPP, यह भी दो फंक्शन वाश्च देउस कोती है, 31st Pin, हुन 39 तो लाएके 32 Pin, यह अपनी 8 Pin हो गया, यह पर यूज़ कर देया, Port 0 वस्ते, सेम होते ही है, P 0.0 तो लाएके P 0.7 तक, यह देखो, नाल के लिखे है, अब है, AD 0 तो लाएके किया, बना AD 7, हुन देखो, AD, AD मतलब किया थे, Address Bus भी है थे, Data Bus भी है, ठीक है, अपने Data Bus की न हो, 39 तो लाएके 32 तक है, ADDRESS Bus अपने 16 बिट सी हुन दिया है, जड़े अपर 8 बिट से अपने, ओ ता अपने Port 2 नाल है, इंटेग्रेटीड, मिस 21 तो लाएके 28 तक है, जड़े अपने लोवर 8 बिट से अड्रेस बस तो अपने 39 तो लाएके 32 तक, मिस ओफ पोर्ट जीरो नाल इंटेग्रेटीड है, तो 40 पिन देखो अपनी, जड़े 40 पिन अपनी, 40 पिन अपनी है, VCC, VCC मतलब किया है, अपने के वोल्टेज अप्लाई कर दें, आइसी नूँ, उन आइसी नूँ वर्क कर माज़ते कुछ वोल्टेज चाहे दी है, ते अप्रोक्सिमेटली 5 बोल्ट ते अपना 8051 है, 5 वोल्ट ते काम करता हुए, प्लस 5 वोल्ट ते वह अपना अपना अप्लाई कर दें, 40 पिन ते, ज एक साइट ते 20, दूसरे साइट ते भी 20, उन अपना इना पिन्स नूँ, डिटेल से टिसस करांगे, उन पहले अपना अंधाव है, पोर्ट 1, जो की पिन नंबर 1 तो लेके 8 तक है अपना, जड़ियां फर्स्ट एट पिन्स है, आपको देखिया, पिन डियाग्राम्स, 8051 जो अपना, पोर्ट 1 दा पिन नहीं, सरी है, पिन्स 128 आर दा पोर्ट 1 पिन्स ओफ 8051, ठीक है, मिस पेलियां पिन अपनी है, पोर्ट 1 दियां में, पी 1.0 तो लेके, पी 1.7 तक आपक देखिया सेगा, मिस हर एक बिटनों पर डिफाइन किता वाया थे, जड़ि फर्स्ट प पिन पी 1.1 है, जड़ि एट्स पिन है, वो अपनी पी 1.7 है, मिस अपने को आठ पिन नहीं, आठ बिटनों रिप्रेजेंट करना वास्ते, कि अपना कि नहीं बिट दा पोर्ट है, आठ बिट दा, ते यह जड़ि अपना पोर्ट है, यह डूवल फंक्शन ज काम करदाव है मिस अपना इनने इन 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 पॉत भी उस करदें और आप इन पे इन उगी उपँट भी उस कर सकतें है। डपैंडि इंपॉरि आउट्पोट भी उस कर सकतें है। अपनों कि आठ बिट दाव है तो आठ पीट जडिया है वो कि यह बाइड डिरेक्शनल है बाइड अमलब कि आपनों इन्पूट तेरा में उसका आप पूट जाना भी इन्पूट मलब डाटा पर रिसीव कर रहे हैं और प्रमल आप डाटा सेंड कर रहे हैं एक्सटरनल किसी डवाइस इसे आपके ने बाइड डिरेक्शनल लगी है कि आपका डाटा रिसीव भी कर रहे हैं तो डाटा सेंड भी कर रहे हैं ठीक है रिसीव मलब इन्पूट आपका युज़ करांगे जोड़ आपका सेंड करांगे उधा आपन वाइसे न आउट पूट उसका रहांगे ति एद अगे जो इंटरनल पूल एप रिजस्टरस लगिया में मैं जपनों एक्टेर्नली डिस्टरस लगांति लोड नी एकष्ट 8051 जड़ा अपना port 1 है और जब अपनों लोड नहीं है कोई भी नहीं सिखा लेकिन जड़े हुन अजकल दे टाइम जड़े माइक्रो कंट्रोलर जड़े 8051 दी आइसी आ रही है और च की यह और च कुछ अदेशनल फीचर एड़ किते गई है पोर्ट वन दे नाल इन सम अफ जड़े 8051 माइक्रो कंट्रोलर्स फ्यू पॉर्ट वन पीन्स हैव दूल फंक्शन पी 1.0 एंड पी 1.1 एक्टास टाइमर 2 एंड टाइमर 2 ट्रिगर इंपुट रिस्पेक्टिवली जड़े आजकल 8051 माइक्रो दूरर्स आ रही है और पॉर्ट वहां दे डूल फंक्शन है कुछ पीन्स दे मेंस डूल फंक्शन मतलब कि एक ताहां अनल फंक्शन है कि वह एजन इंपूर्ट या उनपूर्ट अपूर्ट अपनों यूज कर सकते हैं पीन्स दों दूसरा जुरो फाइन दिया सीज आ रही है तो पी वन पंट वन नहीं उननों पर टाइमार टू दी ट्रिगर इंपूर्ट अपां वस्ते यूज करते हैं पी वन पंट फाइफ पी वन पंट सिक्स और पी वन पंट सेवन एक्ट एज इन सिस्टम प्रोग्रामिंग पिन्स दाट इस M.O.S.I.M.I.S.O. and S.C.K. रिस्पेक्टिबली जडियां आँ 1.5, 1.6 ते 1.7 पिन्स हैं पोर्ट वान दियां ए आई-एस-पी आई-एस-पी वास्ते यूज करते हैं अंदिया जिकल आई-एस-पी मतलब इन सिस्टम प्रोग्रामिंग उन एदा मतलब कि यह आई-एस-प यह दा मतलब ए कि पहले कि उन्दस्का जदो आपकोई भी प्रोग्राम मालों अपने को एड़ दो फाइवान जड़ी मैम्री है वो इरेजिबल मैम्री है अच्छ उन्नू उच्छ प्रोग्राम प्यावे यह उन्नू डिलीट करके अपन नहीं प्रोग्रम उच एड़ कर सक इस्टम चो फिर आपां लग बरना डियूस करके प्रोग्राम बन करते सी पर हुन की हो रहा है जड़े आजकल आइसी जार्यावे दिया वोदे विच आईस्पी इन बिल्ट है आईस्पी मनलब इन सिस्टम प्रोग्रामिंग मीस आपकानों आइसी नो सिस्टम चो कड़न द सिस्टम दे विच आईसी आलड़ी इंसर्ट है इवन देन आप वोदे विच प्रोग्राम जड़ावे चेंज कर सकते हैं तो जड़िए पिन है वन पाइंट फाइफ वन पाइंट सिक्स्टे वन पाइंट सेवन पॉर्ट वन दिया ओना नू यूज किता जा रहा है वैस पर इंपूट स्लेव आउटपूट एड़िए वन पाइंट सेवन पिन ने वह एक्ट कर दिये एस सी के मतलब सीरियल क्लोक यह अपना पॉर्ट वां दे बगल करिये फंक्शन से पॉर्ट नहीं अपना वन तो लाएके आठ पिन तक वन टू एट पिन तक अपना विलेबल आई सी विच पी वान पाइंट जिरो लेके वी पी वान पाइंट सेवन तक यह अपना इन्पूर्ट यह आउट पूर्ट वास्ते यूज करते हैं लेगिन जड़े आज गाल दिया इसी जारी है उन्हें उन्हें कुछ एडिशन फॉंक्शन से भी एड़ किते यांदे व्हिस जड़ी 9th पिन है 9th पिन अप्रुस्क्र दे और स्ट वास्तेर आरहें तीर मदलब किया है और स्ट मतलब है रीजेट पिन इस दा रीचेट इन्पुट पिन मैं यह सपाँ इस पिन ते इन्पूट प्रोवाइड करांगे आइसी नूँ रीसेट करना वाज थे इस एक्टिव हाई पिन याट इस इफ टा आरस्टी पिन इस हाए फॉर मिनीमुम अफ टू मशीन साइकल्स ता माइक्रो क्टोलर विल बी रीसेट दूरिंग दिस ताइम ता ओस्टेटर मस्ट बी रुनिंग तो आरस्टी पिन जड़ी ह वार हुँंदा अपनों गयाना सको एक्टिव लो पिरना जेव उपर बार नहीं नहीं है उन्हां अधिक्टिव हाई पिन लिकिन अपनों मिनिमम जड़ी है टू मशीन साइकल्स लिए उन्नों प्रस करके रखना पेगा ताही हो जड़ीव है रिसेट करेगा आइक्टिव इस टाइम ते जड़ा ऊसीलेटर अब भी रनिंग छोना चाहिए था है नेक्स्ट आप अंगल करते हैं पिन्स 10-17 जड़ी अपना पॉर्ट 3 है वो आइसी जड़ी अपने येट जूरो फाइवन दी है और दस तो लेके 17 पिन तक है पॉर्ट 3 दी उन्हें भी पॉर्ट 3 भी अपना प्रेट दाव है ते यह वास्ते बावन आठ पीन चाहिए हम है ते दस्तों लेके 17 अपने करें आठ पीन एक पिन कीरी परशन कर दिया एक बिट नो ते आठ पिन करेंगी आठ बिट नो ते पोर्ट 3 दा मबब पोर्ट 1 है उद्धें पोर्ट 3 दी पिन्स होन गिया पी 3.0 तो लेके पी 3.7 थक पिन्स 10-17 फॉर्म दा पोर्ट 3 पिन्स ओफ दा एट 051 माइक्रो कंट्रोल है पोर्ट 3 आलसो एक्ट से आज बाई डिरेक्शनल इंपूर्ट आउट्पूर्ट पूर्ट विद इंटर्नल पूल अप्स ठीक है सिमिलेली इदा पोर्ट 1 से अपन अपने एक्स्टरनल पूल पूल पूर्ट लिगां दी कोई नीड नहीं है थे एडिशनली एडिशनली आल दा पोर्ट 3 पिन्स हैव स्पैशल फंक्शन्स उन्हों पाप पोर्ट 3 नो एज इन इंपूर्ट या आउट्पूर्ट वास्ता यूज कर सकते हैं पर ना लिए दे पिन तो लेकर स्वाइब देखते हैं हुआ उन देखो पोर्ट 3 अव्य पूर्ट यूजरे अडिशनल फंक्शन है हर एक पिन दा कोई ना कोई फंक्शन है थे दिखो पिन तो लेकर पिन श्यंटीन तक अपने पोर्ट 3 विले बाला है पी 3.0 तो लेकर पी 3.7 तक और देको तो पी 3.0 तो लेके पी 3.7 तक है बिट तेटी पिन ना हो टैंट तो लेके 17 तक है इन्पुट अट्पूट अलबा आपा इन्नों होर भी फंक्शन वासे उसकर सकते हैं बिज़नों पी 3.0 अपनी पी 3.0 पर यूज़ कर सकते हैं और 2.0 अंपर डिटा रसी वास्ते पी 3.0 पा साथई है ईसकर हाँ 8051 दा पहले ब्लोग डायराम देख्या सिगा ओच देख्या सिए अपने को सीरियल पॉर्ट विच दो पिन हुंदियां है और एकस्ट ते टी एकस्ट मीस जड़ा अपना सीरियल पॉर्ट है वह आपा यूज कर दे हैं पॉल टुप्लेक्स मॉड विच जड़ा अपना 8051 विच है सिरियल पॉर्ट ते इस दो पिन्स अविलेबल है और एकस्ट ते टी एकस्ट आर एकस्ट आप जड़ा डेटा रेसीव करेगा टी एकस्ट जड़ा डेटा ट्रांस्मिट करेगा जिए अपा मनलों अगर सिरियल अपां सिंपली इंटरफेस करांगे जड़ा दूसरा डवाइस अपना होएगा 8051 ते नाल जड़ा 3.0 है ये डेटा रिसीव करेगी 8051 वस्ते जड़ा 3.1 ना ये डेटा ट्रांस्मिट करेगी 8051 वस्ते तो दस नम्बर थे आरेकस्ट ए ते इल्यावन नम्बर ते अपना टी एकस्ट है मेंस जड़ो आपा आरेकस्ट ये टी एकस्ट ये पिन यूज्ज करांगे ज़ोग पी 3.0 ते पी 3.1 नो एडिशना फं इंटी जीरो उपर की यादे बार, ये 12th पिन थे है, P 3.3, इंटी 1 उपर भी बार है, ये पिन नमबर 13th थे है, उन देखो, उपर बार है दोना थे, आई एंटी 0 ते इंटी 1 दे, ये मतलब कि एकडी पिन है, ये अपनी एक्टिव लो पिन से है, ये यार रखना है मेंशा, जी उपर बार नहीं है तो हूँ active high pin है, जी उपर बार है मतलब कि वो एक्टिव लो पिन से है, आई एंटी 0 ते इंटी 1 की अपना ये अपनी में इंटरेप्ट्स है, इंटरेप्ट 0 ते इंटरेप्ट बान। आप इंटरेप्स किती सी डिसकस, टोटल 5 इंटरेप्स होन द ज़िए 3.2 है वो 12th पिन है 3.3 अपनी है 13th पिन है ठीक है इदर आहीं आपा इंटरप्ट्स जड़िए आपा यूज कर सकते है एक्सटरनल इंटरप्ट्स अगला जड़ी पिन होए 3.4 इतने अपना अडिशनल फंक्शन की है वह है टीजिरो टीजिरो मतलब टाइमर जिरो यह अपना 14th पिनते अवेलेबल है ते 3.5 ते की है टीवान मतलब टाइमर वन यह अपना 15th पिनते है अपने गवाल दो टाइमर्स हुंदे है दोनों 16 बिट पिनते हुंदे है 8051 ते दोनों टाइमर्स जपां अक्सेनल यह अजा काउंटर यूज़ करना होवे ताम पर यूज़ कर सकते हैं 3.4 तो 3.5 पिनते थू 3.4 पिनते 3.5 पिनते 3.5 पिनते संधोंते 2.0 पिनते 3.5 पिन उप्सेन, एक्टिव लोरीया है लिदे काम करने है, और डी हॉय और पिनते 5 की ए राइट प्रेशन जासिते हूंगर पिनते 3.5 पिनते 3.5 उसके फीडिया पिन सोंदब करने किसे इंटरफेस करांगी तो इन बिल्ट मेमरी हुन दिया है रॉम अपने को लिए 4K तो राम अधिया 128 बाइट बाइट इन इनकेस अपना प्रोग्राम जड़ाव है ओ फोर के नालो ज्जादा मैम्मरी रिक्वाइर रहनों तो आपकी करांगे आपक्ट अपना इस चरनल मैमरी य प्रेट कर सकते हैं जो दो अपा एक्टरनल मेंडरी इंटर्फेस करांगे तो जड़ा रीट ते राइट और उप्रेशन यह उप्र यूज करांगे पिन 3.6 ते 3.7 तो मिन जो दो आपा मेंडरी कुछ राइट करना एंडेटा तो आपा 3.6 पिन यूज करांगे जिए अपा को पॉट 3 दे अडिशनल फंक्शन मिस पॉट 3 नो पा एजन इंपूर उट्पॉट यूज कारीर है लेकिन कुछ इना दे अडिशनल फंक्शन है रेक पिंद अपना को फंक्शन है तो जड़ा पॉट 3 अपना 10 तो लेकर 17 तक हुंदा हुए 1 तो 8 अपना सिखा पॉट 1 9 पिं सब्सक्राइब यूज कर सकते हैं तो आपने 1.5 1.6 1.7 पॉट 1 यूज यूज करते हैं इस पी वास्ते इस पी मलब की सब्सक्राइब इन सिस्टम प्रोग्रामिंग जड़ा नाइन्थ पिं नहों आपने रिजाट पिं सेगी वोच आपके यूज करते हैं जो आपका मालों सब्सक्राइब यूज करना चालने हैं तो आपका इन्पूट प्रोवाइड करते हैं नाइंथ पिंते जड़ी आरेस्ट पिंन हो एक्टिव हाई पिंन है तो आप पोर्ट 3 है और 10 तो लेके 17 पिंताक है इस अधिशन होशन साहब है अपने को 3.0 ते आरेक्स टी है 3.1 ते TXT 3.2 ते INT 0 उपर बार है 3.3 ते INT 1 उपर बार है 3.4 T0 टाइमर 0 3.5 ते 1 टाइमर 1 है 3.6 WR उपर बार है 3.7 RD उपर वेदे भी बार है WR मिलब राइट RD मिलब रीड और हैस्ट आरेक्स टी मिलब बार रेसीव टी एक्स टी मिलब देटा करांगे